सिलेमा हौल प्रेजेंट्स दिशूगर लैंड एक्सप्रेस कानून के निगा में वो अच्छे माबाप नहीं थे इसलिए उन्होंने उनके बच्चे को उनसे अलग कर दिया लेकिन एक मा के सामने देश और कानून की ओकात ही क्या है कहानी की शुरुआत होती है शहर से बहुत दूर एक गीले हाइवे पर जहां एक बस हमारी तरफ बढ़ती आ रही है हाइवे से जुड़ी एक छोटी सड़क के किनारे एक शतीगरस्ट कार पड़ी है जिसका एक आदमी निरक्षन कर रहा है बस टी पॉइंट पर रुकती है और उसमें से एक मात्र लड़की उतरती है बस निकल जाने पर वो लड़की उस छोटी सड़क पर पैदल चलना शुरू कर देती है और थोड़ी ही देर में वो टेकसास के सुधार विबाग के उस परिसर में दाखिल हो जाती है जहां कुछी महिनों में रिहा होने वाले कैदियों को रखा जाता है सुधार केंदर के गाड़ से बाचीत के दुरान हमें पता चलता है कि लड़की वहाँ पहली बार आई है उसका नाम लूजीन है और वो वहाँ अपने पती क्लोविस पॉपलिन को मिलने आई है गाड़ लड़की का बैक चेक करता है जिसमें टेकसास गोल्ड स्टैंप निकलते हैं जो एक लोयल्टी प्रोग्राम के स्टैंप हैं जिससे खाने की चीज़े खरीदी जाती हैं इसके बाद गाड़ लड़की को परिसर के अंदर के नियम बताता है जिसमें अशलील पीडिये यानि की पब्लिक डिस्प्ले ओफ एफेक्शन वरजित है परिसर में और भी कैदियों के परिवार उनसे मिलने आये हुए हैं तबी एक गाड़ क्लोविस को लेकर वहां पहुंसता है क्लोविस लूजीन को देखकर बहुत खुश होता है लेकिन लूजीन उसे देखते ही उसे कुछ बताने की कोशिश करती है जब क्लोविस उसकी बात पर ध्यान नहीं देता तो वो सीधा उसवर बम फैकती है वो कहती है कि वो उसे छोड़ने वाली है दुनिया के वाकी मर्दों की तरह क्लोविस को कुछ समझ में नहीं आता और उसके सभी प्रयास लू जीन को और बुखला देते हैं फाइनली वो पॉइंट पर आती है और उसे पूसती है कि क्या उसने अपने बच्चे को मिस नहीं किया तब प्लोविस की बत्ती जागती है और वो पूसता है कि वो उनके बेटे को लेकर क्यों नहीं आई लूजीन बताती है कि वो महिलाओं की जेल से तीन हफते पहले रिहा हुई थी उन दोनों की कैद के दोरान वेलफेर बेबी लैंग्स्टेन को अपने संडरक्शन में ले गई थी रिहाई के बाद लूजीन जब वेलफेर गई तो उन्होंने बताया कि उन्होंने उसको बेबी लैंग्स्टेन के बारे में उसके पते पर सुचित किया था लेकिन लूजीन अब उस पते पर रहती ही नहीं है बच्चे की माँ से कोई जवाब न मिलने के चलते वेलफेर ने बच्चा एक संपन फोस्टर परिवार को दे दिया था क्लोविस और लूजीन वेलफेर के इस वेवार को समझ नहीं पाते लूजीन को किसी भी कीमत पर अपना बच्चा वापिस चाहिए और वो Clovis को बताती है कि इस समय उनका बच्चा Sugarland में है वो Clovis से इतना ही जनना चाती है कि क्या वो उसके साथ है जिसमें Clovis हामी भर देता है Loo Jean पूरी त्यारी करके आई है उसके पास बसके टिकट भी है Sugarland से LA के लिए जहां वो Clovis और Baby Langston के साथ अपना घर बसाना चाती है इससे पहले कि Clovis अपने आपको संबाल सके लूजीन उसे अपने पीछे आने को कहती है महिलाओं के वाश्रूम को छोड लूजीन मर्दों के वाश्रूम में दाखिल हो जाती है इससे पहले कि Clovis संबल सके लूजीन उस पर तूट पड़ती है वो Clovis को वहां से ले जाने की पूरी त्यारी करकर आई है Clovis के हर सवाल के बदले उसके होटो को सी दिया जाता है लूजीन के बैग में कुछ नहीं था लेकिन वो कपड़ों की दो परते पहन कर आई है Clovis जेल से बागना नहीं चाहता क्योंकि उसकी सजा के सिर्फ आखरी चार महीने ही बाकी है लूजीन उसे चिताबनी देती है कि अगर आज वो उसके साथ नहीं आया तो ये उनकी आखरी मुलाकात होगी यहां Clovis उसके हट के सामने हार जाता है परिसर से बार निकलने के दोरान Clovis के जेल का साथी हुवी उसे पहचान लेता है और वो उसे आकर समझाने की कोशिच करता है कि उसका ये कदम मुरक्ता का प्रतीक है अंदर से Clovis भी जानता है कि हुवी की बात में दम है लेकिन जैसे ही हुवी गाड को पकारने जाता है लूजीन उसके होटों को सी देती है अब Clovis की तरह हुवी भी लूजीन का एक अधना सा गुलाम है जैल के पारकिंग लॉट में हुवी के बुड़े माबाप अपनी गाड़ी निकालने की तैयारी में होते हैं जब लूजीन और Clovis उनके पास पहुंसते हैं वो अपने आपको हुवी के दोस्त बताते हैं और लूजीन के समोहन में जकड़ा हुवी इस पर मोर भी लगाता है अपने बेटे के दोस्तों को लिफ्ट देने में हुवी के माबाप को कोई तकलीफ नहीं होती और हुवी भी बड़ी आत्मियता से उन्हें वहाँ से विदा करता है इसी दुरान एक आफिसर बच्टर नाम के एक आदमी को पुलिस टेशन ले जा रहा है जेल से भागने के लिए हुवी के पिता की गाड़ी से भैतर कोई विकल्प नहीं था लेकिन हाइवे पर पहुँचने पर फ्लॉविस और लूजीन को अपनी गलती का एहसास होने लगता है एक के बाद एक पीछे की सभी गाड़ियां उन्हें ओवर्टेक कर लेती हैं और फिर पुलिस अफसर की गाड़ी एकदम उनके पीछे आ जाती है अफसर उन्हें गाड़ी साइड में लगाने को कहता है लोगों का निर्धारित स्पीड से तेज गाड़ी चलाने का चलान करता है यहां किस्सा उल्टा है और अफसर उनकी गाड़ी का सेफटी स्टिकर देखना चाता है जैसे ही वो गाड़ी की तरफ बढ़ता है गाड़ी की पिछली सीट पर बैठे क्लोविस और लूजीन बुरी तरह से हड़डा जाते हैं इससे पहले कोई कुछ भी समझ सके लूजीन गाड़ी लेकर भाग जाती है और देखते ही देखते एक छोटी सी स्पीडिंग की चेतावनी कार जैकिंग का केस बन जाता है ओफिसर घटना की सूचना अपने स्टेशन को रिले कर देता है जहां एक तरफ लूजीन ओफिसर के सधारन से दिन को आसाधारन बना देती है वहीं दूसरी तरफ उसकी गाड़ी में बैठा बश्टर भी उसका दिमाग खाने की कोई कसर नहीं छोड़ता लूजीन अब किसी के भी हाथ आने वाली नहीं है और वो हुवी के पिता के खटारा को भी रेस कार की तरह दोड़ाने लगती है बश्टर का गुना हम नहीं जानते लेकिन ये कारचेज अब उसके लिए एक मौत की सजा से कम भी नहीं दूसरी तरफ नौजवान अफसर भी लूजीन को बराबर की टकर देता है जिसे देखकर बश्टर ईश्वर को याद करने लगता है आखिर कर लूजीन की गाड़ी क्रैश हो ही जाती है अफसर क्रैश की खबर स्टेशन को देता है और एक एम्बुलेंस और टो ट्रक की मांग करता है और इस सरकारी वर्तलाप के दोरान बश्टर की प्राथना जारी रहती है क्लोविस की हाला ठीक लगती है लेकिन लूजीन कार से बाहर नहीं निकल पाती और अफसर उसकी मदद करने की कोशिश करता है मौका मिलते ही लूजीन आफिसर की सर्विस रिवॉल्वर निकाल कर क्लोविस की तरफ फैक देती है आफिसर उन्हें समझाने की कोशिश करता है लेकिन क्लोवीज भी अब वापस जेल नहीं जाना चाता वो दोनों आफिसर को बंदक बना लेते हैं और बश्टर को रिहा कर देते हैं इसके बाद क्लोवीज आफिसर को कार में बैठने के लिए कहता है आफिसर अब भी उन्हें समझाने में के कमी नहीं छोड़ता और उन्हें अब तक के अपने सवी किये हुए गुनाओं की गिंती करवाता है यानि कि जेल से निकलने के बाद अब तक उन्हें क्या-क्या कानून तोड़े हैं और अगर वो कार में बैठ गया तो ये केस किननापिंग का बन जाएगा लूजीन की तरह क्लोविस को भी अब किसी बात का फरक नहीं पड़ता यानि कि अब वो किसी भी हाल में शुगर लैंड जिरूर जाएंगे